नमस्कार दफॉलो अब देख रहे हैं आप राची के जेस्टेडियम में मात्र एक सो निन्यानवे रुपे में आपके पास टीम इंडिया और विदेश के तमाम बड़े क्रिकेट खिलाडियों को देखने का मौका है महज एक सो निन्यानवे रुपे में आप यहाँ पर गौतम गंभीर, रुफान पठान, युसुप पठान, सुरेश रहना, पार्थी पटेल, मुनाब पटेल, हर्शी ममला, केविन पिटरसन, सैन वाटसन, क्रीस गेल जैसे बड़े खिलाडियों को लाइब देख पाएंगे मैं आपको एक जरूरी जानकारी देदू कि इस लीग में कुल 6 टीमें खेलेंगी जिनमें इंडिया कैपिटल्स, साउदन सूपरिस्टार्स, और वनाइजर हैदराबाद, भीलवाडा किंग्स, गुजराट डायन्स और मनिपाल टाइगर्स नाम की टीमें खेलेंगी जो उदगाटन मुकाबला होगा वो गौतम गंभीर की कप्तानी वाली इंडिया कैपिटल्स और इर्फान पठान की कप्तानी वाली भीलवाडा किंग्स के बीच ये मुकाबला खेला जाना है मैं बता दू कि ये तीसरा सीजन है और इस बार रांची समय चार शहरों को इस लीग के लिए चुना गया है जहां मैज खेले जाएंगे पहले पांच मुकाबले जो हैं लीग के वो रांची में खेले जाएंगे इसके बाद दहरादून, जम्मू, विसाखा, पत्नम और सूरत में मुकाबले खेले जाएंगे इस लीग में जैसा की बताया गया कि देश विदेश के तकरीबन 120 खिलाडी इसमें लीग में खेलते नजर आएंगे और वो सभी 120 खिलाडी इस समय रांची में मौजूद हैं और अलग-अलग दीन पर अपने मुकाबले खेलेंगे इस लीग की महत्ता का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि गौतम गंभीर और इर्फान पठान जैसे खिलाडी हर्बजन जैसे खिलाडी अभी जो क्रिकेट वर्ल्ड कप चल रहा है उसमें कमेंटरी कर रहे थे लेकिन 18-19 नौंबर को जो फाइनल खेला जाने व देख पाएंगे मैं बता दूं कि इसमें इर्फान पठान योसुप पठान दोनों फाई हैं ये खेलते नजर आएंगे इसके बाद इसमें तिलग रत्रे दिलशान जो स्रिलंकाई क्रिकेट टीम के पूर्व कपतान है वो खेलते नजर आएंगे पूर्व विकेट की पर ब वर्ल्ड कप विजेता टीम के हीरो में से एक हैं जोनोंने फाइनल में 97 रन की पारी खेली थी वो इसमें खेलते नजर आएंगे दिलहारा फरनांडो हैं ये सिरलंका के खिलाडी हैं ये भी इसमें खेलते नजर आएंगे इसके अलावा हाशी मामला साउथ अपरिका के खिल वो खेलते नजर आएंगे हरभजन सिंग कहलते नजर आंगे जो डॉम मेब घैलर ऍवय साथ के आभी सब्स्विज कर ना चाथ मुंनते न selves रहेंगे जो 2011 वर्ल्ड कप विजेता टीम का हिस्सा थे, चेनरी सुपरन किंग्स के लिए उन्होंने कई अहम मुकाबले खेले हैं, महेंदर सिंग धोनी जो राची के हैं, उनके खास दोस्तों में सुरेश रहना का नाम शुमार होता है, तो वो भी अपने सबसे खास दोस्त के शहर में खेलते नजर आएंगे, न्यूजिलेंड के ही मार्टिन गुप्टिल खेलते नजर आएंगे, मार्टिन गुप्टिल के नाम से कोई भी क्रिकेट प्रेमी जो है, वो परिचित नहीं होगा, क्योंकि 2019 का जो वर्ल्ड कप हम हारे, उसमें मार्टिन गुप्टिल का बहुत इरफान पठान की भिलवाला किंग्स और गौतम गंभीर की इंडिया कैपिटल्स के बीच खेला जाएगा तो जेसी ए स्टेडियम में जो टीमें हैं आज जब हम इस वक्त मौजूद हैं तो इस्टेडियम के भीतर जो है वो भिलवाला किंग्स और इंडिया कैपिटल्स के ख और टिकट के लिए जो दर्शक चाहते हैं कि वो टिकट खरीद कर इस मैच को देखना चाहते हैं वो लोग पेटीम के थुरू टिकट खरीद सकते हैं उनलाइन इसके अलावा जो जेसी स्टेडियम है इसके बाहर गेट पे बॉक्स ऑफिक्स बना है वहाँ पर टिकट खरीद सकते हैं 499 रुपे से टिकट की कीमत शुरू होंगी और 499 अधिक्तम कीमत है टिकट की तो आप ये टिकट खरीद कर ये टूनामेंट देख सकते हैं और ये बड़ा मौका है लिजेंडली क्रिकेट एक बड़ा मौका है उन खिलाडियों को देख पाने का दर्शकों के लिए जो एक् थरी खिलाडी ऐसे हैं जिनोंने सन्यास ले लिया लेकिन उनके जो फैंसे उनके जो प्राश्वसंग के क्रिकेट विषए सगया है उन्हें ये लगता था कि नहीं उनमें और क्रिकेट बचा है कम से कम वह पाँच साल और खेल सकते थे साथ साल और क्रिकेट जैसे सूरेश राइना है गौतम गंभीर है हाशी ममला है सेन वाट्सन है इर्फान पठान है ऐसे खिलाडी जिनके प्रसंसंकों को लगता था कि यह लंबा और खेल सकते थे लेकिन उनको निरासा हुई कि उनके फेवरेट खिलाडी ने सन्यास ले लिया तो वह उनको लीजेंड ली यह दोबारा देख सकते हैं तो यह उनके लिए बहुत बड़ा मौका है राची में पांच मुकाबले हैं 18 नौवंबर से यह लीग जो है शुरू हो रही है और 23 नौवंबर को इसका आखरी में जो पांचवा मैच है राची में खेला जाएगा इसके बात जो है टीमें देह होकी चेंपियंशिप का आयोजन हुआ था जिसमें टीम इंडिया विजए रही अभी वर्ल्ड कप चल रहा है टीम इंडिया फाइनल में पहुंच चकी है रविवार को एहमदाबाद में मुकाबला खेला जाना है और हर क्रिकेट प्रेमी को विश्वास है कि टीम इंडिया एक तरफ प्रेक्टिस कर रही है उन्डिया केपिटल्स की टीम है उनके टीम में हासी मामला और मुनाप पटिल जैसे बड़े नाम है दुसी तरफ इर्फान पठान की कप्तानी वाली भिलवाला किंग्स की टीम जो है वो प्रेक्टिस कर रही है जिसमें उनके भाई इर्फ प्रवट्रिय मुकाबले हुए हैं टेस्ट मैच हुआ है लेकिन यह जो खिलाडी है जो गौतम गंभीर है मुनाप पटेल है हर्भजन सिंग है पार्थी पटेल है ऐसे खिलाडी यह पहली बार है जब राची में खेल रहे हैं तो राची के दरसकों के लिए जोन्होंने कभी गौतम गंभीर को ऐसे लाइब खेलते नहीं देखा सुरेश रहना को ऐसे लाइब खेलते नहीं देखा हर्भजन सिंग को कभी वो लाइब नहीं मिल पाए नहीं देख पाए उनके लिए एक बड़ा मौका है कि वो आकर यहां पर देख सकते हैं तो दोनों ही टिमें प्रैक कि अप्सक्राइब कि अप्सक्राइब कि अप्सक्राइब